Hello students, how are you? Welcome to the Hindi class. बच्चों, आज हमारा पढ़ने का विषय है निबंध यानी Essays. बच्चों, हमने अपनी फर्स्ट टर्म में विभिन्न त्योहारों पर Essays डिस्कस किए थे। सेकंड टर्म में हमारे Essays का टॉपिक है आंखों देखे मैच। बच्चों, हमारे देश में कई प्रकार के मैच खेले जाते हैं, जैसे cricket, football, kabaddi, badminton, table tennis, hockey आदि। तो बच्चों, सबसे पहले अपनी कॉपी पर हेडिंग डालेंगे, आंखों देखे मैच, उसे हाईलाइट करेंगे। लेफ्ट साइड पे लिखेंगे तिथि और राइट साइड पे लिखेंगे गृह कार्य यानी होमवर्क, और Essays के नाम लिखेंगे। क्रिकेट, क के पैर में पदेन, छोटी ई, क को एट, क्रिकेट। दूसरा फुटबॉल, फ को छोटा ऊ ट फुट, ब को आ ऊपर आगत ल, फुटबॉल। हॉकी, ह को आ ऊपर आगत, क को बड़ी ई, हॉकी। कबड्डी, क ब आधा ड, ड को बड़ी ई, कबड्डी। बच्चों, अब हम Essays के मुख्यांश यानी पॉइंट डिस्कस करेंगे। नंबर वन, काव्यात्मक पंक्तियाँ। स्पेलिंग देखिए, क को आ आधा व, य को आ आधा त म क, काव्यात्मक पंक्तियाँ। प को अंग आधे क को छोटी ई त य को आ ऊपर चांद बिंदु, काव्यात्मक पंक्तियाँ यानी कोटेशन। बच्चों, यह पंक्तियाँ आप खुद भी बना सकते हैं या किसी कविता की भी हो सकती हैं। नंबर टू पर आता है भूमिका। भ को बड़ा उ, म को छोटी ई, क को आ, भूमिका यानी इंट्रोडक्शन। इसमें हमें लिखना होता है कि यह ऐसे हम किस विषय पर लिख रहे हैं। नंबर तीन पर आता है कब, कहाँ, किसके साथ। इस पॉइंट में हम लिखते हैं कि यह मैच कब, किस जगह पर और किस टीम के साथ खेला जा रहा है। नंबर फोर पर है मैच का आरंभ। आरंभ यानी स्टार्टिंग। इस पॉइंट में हम मैच के स्टार्टिंग के बारे में लिखते हैं कि मैच में मुख्य अतिथि कौन थे या मैच किन टीमों के बीच में खेला जा रहा है। नंबर पाँच पर आता है मध्यांतर। स्पेलिंग देखिए, म आधा ध य को आ अंग तर, मध्यांतर यानी हाफ टाइम। मध्यांतर के समय खिलाड़ियों को कुछ देर आराम के लिए समय दिया जाता है, उन्हें जलपान कराया जाता है और कोच द्वारा कुछ निर्देश दिए जाते हैं। उन सभी बातों का वर्णन इस पॉइंट में करना होता है। हमारा सिक्स नंबर पर आता है मध्यांतर के बाद, हाफ टाइम के बाद जो मैच खेला जाता है उसका वर्णन इसमें किया जाता है। हमारा अगला पॉइंट है नंबर सात, पुरस्कार वितरण। स्पेलिंग देखिए, प को छोटा उ, र आधा स, क को आर, पुरस्कार यानी इनाम। वितरण, व को छोटी ई, त रण, वितरण यानी बांटना।
इस पॉइंट में हमने मैच के अंत में जीतने वाली टीम को दिए जाने वाले पुरस्कार का वर्णन करना होता है। नंबर आठ पर है महत्व उपसंहार। स्पेलिंग देखिए, म ह आधा त आधा त व, महत्व यानी इम्पोर्टेंस। उपसंहार उ प सको अंग हको आर, उपसंहार मीन्स कंक्लूजन। बच्चों, जब हम कोई ऐसे पूरा कर लेते हैं तो उसका महत्व और उपसंहार यानी निष्कर्ष इस पॉइंट में लिखना होता है। तो बच्चों, आज हम क्रिकेट मैच पर ऐसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप क्रिकेट की हेडिंग डालेंगे, उसे हाईलाइट करेंगे और लेफ्ट साइड पर लिखेंगे तिथि और राइट साइड पर गृह कार्य यानी होमवर्क। और पहला पॉइंट लिखेंगे काव्यात्मक पंक्तियाँ। बच्चों, यह आज से मैं आपको कीवर्ड्स की मदद से कराऊंगी। आपने इन वर्ड्स की हेल्प से वाक्य बनाने हैं और अपना कंप्लीट एसे कॉपी पर लिखना है। काव्यात्मक पंक्तियों के कीवर्ड्स देखते हैं। शिक्षा, सको छोटी ई शकोआ शिक्षा, नाम, पढ़ते, जाना, साथ, हमें, खेलों, खकोए लको ओ पीछे बिंदी, खेलों, अपनाना, अप नकोआ नकोआ अपनाना। बच्चों, आपने इन पंक्तियों को चार लाइंस में अलग-अलग लिखना है। आइए अब पंक्तियां पूरी करते हैं। शिक्षा इसका नाम नहीं, पढ़ते ही बस पढ़ते जाना है। शिक्षा के साथ साथ हमें खेलों को भी अपनाना है। हमारा अगला पॉइंट है नंबर टू, भूमिका। आइए पहले कीवर्ड्स देखते हैं। कवि, क व को छोटी ई कवि, बिल्कुल, ब को छोटी ई आधा ल, क को छोटा उ ल बिल्कुल, पुस्तकें, बल्कि, ब आधे ल को छोटी ई क बल्कि, जीवन, बहुमुखी, ब ह को छोटा उ म को छोटा उ ख को बड़ी ई बहुमुखी, विकास, पुस्तकों, संभव, परिश्रम, प र को छोटी ई श्रम, परिश्रम, स्वस्थ, आधा स व आधा स थ स्वस्थ, खेलकूद, प्रमुख, जैसे, कबड्डी आदि, आ द को छोटी ई आदि। आइए अब इनसे वाक्य बनाते हैं। कवि ने बिल्कुल सच ही कहा है कि शिक्षा का उद्देश्य केवल पुस्तकें पढ़ना नहीं है, बल्कि मानव जीवन का बहुमुखी विकास करना भी है। यह विकास केवल पुस्तकों द्वारा संभव नहीं है, इसके लिए परिश्रम करना पड़ता है। परिश्रम तो स्वस्थ शरीर वाला व्यक्ति ही कर सकता है। स्वस्थ शरीर व्यायाम और खेलकूद से बनता है। यही कारण है कि खेलकूद को शिक्षा का प्रमुख अंग माना गया है। खेल कई प्रकार के होते हैं, जैसे football, hockey, kabaddi, table tennis आदि। उनमें से क्रिकेट एक है।
आइए अब चलते हैं नंबर तीन, कब, कहाँ, किसके साथ। पहले कीवर्ड्स देखते हैं। खेल दिवस, मौके, विभिन्न, व को छोटी, भ को छोटी ई, आधा न न, विभिन्न, आयोजन, अंतिम, प्रेसिडेंसी, प के पैर में पदेन, ए, ज को बड़ी ई, पैर में नुक्ता, ड को ए, अंग, स को बड़ी ई, प्रेसिडेंसी, अशोका पब्लिक, प, आधे ब को छोटी ई, ल क पब्लिक, ओवरों, ओ व र को ओ पीछे बिंदी, मैच। आइए अब इन कीवर्ड से वाक्य बनाते हैं। इस बार खेल दिवस के मौके पर हमारे स्कूल Holy Heart Presidency में खेलों का आयोजन किया गया। खेल दिवस के अंतिम दिन Holy Heart Presidency School और अशोका पब्लिक स्कूल के बीच 10-10 ओवरों का क्रिकेट मैच रखा गया। हमारा अगला पॉइंट है नंबर चार, मैच का आरंभ। पहले इसके कीवर्ड देखिए। मैच, स्कूल, आधा स क को बड़ा उल, स्कूल, मैदान, बजे, शुरू, छात्र, उत्साहित, छोटा उ, आधा त, स को आ, ह को छोटी त, उत्साहित, आधा, बीच, गज, पिच। मुख्य अतिथि मीन्स चीफ गेस्ट। ध्वजारोहण, ध्वजारोहण मीन्स झंडा लहराना, आधा ध व ज को आ, ध्वजा, र को ओ हण रोहण। राष्ट्रीय, रा आधा श षटकोण, ट के पैर में पदेन, बड़ी ई य, राष्ट्रीय। आइए अब पहले वाक्य बनाते हैं। यह मैच हमारे स्कूल के बड़े मैदान में खेला गया। मैच ठीक दस बजे शुरू होना था। सभी छात्र इस मैच को लेकर काफ़ी उत्साहित थे। आधे घंटे पहले ही सभी विद्यार्थी मैदान में बैठ गए। मैदान के बीचों बीच 22 गज की पिच बनी हुई थी। मुख्य अतिथि नगर मेयर महोदय का स्कूल के प्रबंधकर्ताओं और प्रिंसिपल महोदय ने फूलों का गुलदस्ता भेंट कर स्वागत किया। मुख्य अतिथि ने ध्वजारोहण किया। राष्ट्रीय गान भी गाया गया। अगले कीवर्ड्स देखिए। अंपायर, अको अंग पको आयर, अंपायर, कप्तानों, टॉस, टकोआ ऊपर आगत स टॉस, जीता, बैटिंग, बको ए टको छोटी ई अंग ग बैटिंग। आइए अब वाक्य बनाते हैं।
उसके बाद अंपायर ने दोनों टीमों के कप्तानों को बुलाकर टॉस करवाया। टॉस हमारे स्कूल की टीम ने जीता और बैटिंग करने का फैसला किया। अगले कीवर्ड्स देखिए। मैच, निश्चित, न को छोटी ई, आधे श को छोटी ई, च त निश्चित, कप्तान, सह खिलाड़ी, बैटिंग, विरोधी टीम, व को छोटी ई, र को ओ, ध को बड़ी ई, विरोधी, मैदान, प्रारंभ, प्रारंभ मीन स्टार्टिंग, प के पैर में पदेन, आ, र को अंग, भ, प्रारंभ, रोचक, रोचक मीन्स इंटरेस्टिंग, चौका, तालियों, तको आ, ल को छोटी ई, य को पीछे बिंदी, गड़गड़ाहट, ओवरों, ओ, व, र को ओ पीछे बिंदी। आइए अब वाक्य बनाते हैं। मैच निश्चित समय पर शुरू हो गया। हमारे स्कूल की टीम के कप्तान अपने सह खिलाड़ी के साथ मैदान में बैटिंग करने के लिए उतरे। विरोधी टीम के सभी खिलाड़ी मैदान में चारों ओर फैल गए। मैच शुरू हो गया। मैच प्रारंभ से ही बड़ा रोचक हो गया था, क्योंकि हमारे स्कूल की टीम के खिलाड़ी ने पहली बॉल पर ही चौका लगा दिया। सारा मैदान तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। पहले दो ओवरों तक तो मैच अच्छा चलता रहा। अगले कीवर्ड्स देखिए। टीम, रन, ओवर, तीसरा, मैदान, बिना, आउट, छात्रों, निराशा, माहौल, मकुआ, हको बड़ा ओल, माहौल, थोड़े, प्रदर्शन, प के पैर में पदेन, द, श के ऊपर रेफ, न, प्रदर्शन, अंत, आखिरी, आ, ख को छोटी ई, र को बड़ी ई, आखिरी, समाप्ति, स, म को आ, आधे प को छोटी ई, त, समाप्ति, पेविलियन, प को ए, व को बड़ी ई, ल को छोटी ई, य न, पेविलियन यानी पंडाल, मध्यांतर, म आधा ध, य को आ, अंग तर, मध्यांतर, घोषणा। अब वाक्य बनाते हैं। हमारी टीम ने 24 रन भी बना लिए थे। तीसरे ओवर के शुरू होते ही हमारी टीम का एक खिलाड़ी आउट हो गया। तीसरा खिलाड़ी तो पहले मैदान में आते ही बिना रन बनाए आउट हो गया। छात्रों में निराशा का माहौल था, पर यह निराशा का दौर थोड़े समय के लिए ही था। उसके बाद आने वाले हर खिलाड़ी ने इतना अच्छा प्रदर्शन किया कि हमारी टीम ने अंत तक छियानवे रन बना लिए थे। आखिरी ओवर की समाप्ति पर सभी खिलाड़ी पेविलियन यानी पंडाल लौट गए। इसी बीच मैच के मध्यांतर की घोषणा हो गई। हमारा अगला पॉइंट है मध्यांतर यानी हाफ टाइम। पहले कीवर्ड्स देखते हैं। दोनों, टीमों, आराम, तरोताजा, त रको तकोआ जकोआ तरोताजा, दस मिनट मको छोटी नट मिनट, टीमों, कोच ककोच कोच यानी प्रशिक्षक, पके पैर में पदेन, श को छोटी ई कशक, अच्छा, खेलने, हिदायतें यानी इंस्ट्रक्शन, ह को छोटी द को आ य तकोए पीछे बिंदी, जलपान यानी रिफ्रेशमेंट, च को छोटा उ आधा स त चुस्त, कुछ देर आराम, सैनिकों सको ए न को छोटी कको पीछे बिंदी, सैनिकों, क्रीड़ा क्षेत्र यानी खेल का मैदान, खेलने तैयार। आइए अब इनसे वाक्य बनाते हैं। मध्यांतर के समय दोनों टीमों के खिलाड़ियों को आराम करने के लिए और तरोताजा होने के लिए 10 मिनट का समय दिया गया। दोनों टीमों के कोच यानी प्रशिक्षक उन्हें अच्छा खेलने के लिए हिदायतें दे रहे थे। खिलाड़ियों को जलपान करवाया गया। जलपान करने के बाद खिलाड़ियों में चुस्ती आ गई और कुछ देर आराम करने के बाद खिलाड़ी सैनिकों की भांति क्रीड़ा क्षेत्र में खेलने के लिए फिर से तैयार हो गए। हमारा अगला पॉइंट है नंबर सिक्स, मध्यांतर के बाद यानी हाफ टाइम के बाद मैच का वर्णन। आइए पहले कीवर्ड्स देखते हैं। मध्यांतर, अशोका, गेंदबाजी, गको ए अंग द पकोआ जको बड़ी ई गेंदबाजी यानी बॉलिंग, तैयार, बल्लेबाज यानी बैट्समैन, मैदान, गेंदबाज, जोश, कप्तान, निर्धारित, न को छोटी धकोआ ऊपर रेफ र को छोटी त निर्धारित, फील्डिंग, फको बड़ी ई आधे ल को छोटी ई ड के ऊपर अंग फील्डिंग, मैच शुरू, छात्रों, तालियां, आसमान। आइए अब वाक्य बनाते हैं। मध्यांतर के बाद अब खेलने की बारी अशोका पब्लिक स्कूल की थी। हमारे स्कूल की टीम अब गेंदबाजी करने के लिए तैयार थी। विरोधी टीम के बल्लेबाज बल्ला घुमाते हुए मैदान में पहुंच गए। हमारी टीम के गेंदबाज पूरे जोश में थे। हमारी टीम के सभी खिलाड़ी कप्तान के बताए निर्धारित स्थान पर फील्डिंग के लिए खड़े हो गए। मैच शुरू हो गया। बच्चों ने तालियां बजाकर आसमान सिर पर उठा लिया। अगले कीवर्ड्स देखिए। दूसरी, आउट, खुशी, लहर, मैदान, खिलाड़ी, विश्वास, व को छोटी ई आधा श वकवास, विश्वास, ठहराव, प्रदर्शन, पांचवें पकोआ ऊपर चांद बिंदु च व को ए पीछे बिंदी, पांचवें आउट, विरोधी, खिलाड़ियों, झड़ी, झ को बड़ी ई झड़ी। आइए पहले वाक्य बनाते हैं। एक के बाद एक खिलाड़ी रन आउट या कैच आउट होते चले गए। कोई खिलाड़ी छः रन बनाकर आउट हो गया तो कोई सात रन बनाकर। पूरी टीम साठ रन बनाकर ऑल आउट हो गई। हमारी टीम ने 36 रनों से मैच जीत लिया। खिलाड़ियों के चेहरों पर जीत की खुशी देखते ही बनती थी। हमारा अगला पॉइंट्स है पुरस्कार वितरण। आइए पहले कीवर्ड्स देखते हैं। मुख्य अतिथि, प्रिंसिपल, प के पैर में पदेन, छोटी ई, अंग, स को छोटी ई, पल, प्रिंसिपल, महोदय, म ह को ओ, द य, महोदय, टीमों, कप्तानों, विजेता, व को छोटी ई, ज को ए, त को आ, विजेता, टीम, ट्रॉफी, ट के पैर में पदेन, आ, ऊपर आगत, फ को बड़ी ई, trophy, man of the match, म को एन मैन, आ के ऊपर आगत, फ ऑफ द मैच, अन्य, अ आधा न य अन्य, खिलाड़ियों, ट्रैक सूट, टके पैर में पदेन, ए क ट्रैक, सको बड़ा ऊट, ट्रैक सूट, प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट्स, पके पैर में पदेन, मकोआण, प्रमाण पत्र, मेडल, मकोए डल, मेडल। आइए अब वाक्य बनाते हैं। मुख्य अतिथि और प्रिंसिपल महोदय ने टीमों के कप्तानों को बुलाया। विजेता टीम को ट्रॉफी दी गई। मैन ऑफ द मैच हमारे स्कूल की टीम के खिलाड़ी को मिला। अन्य टीम के खिलाड़ियों को ट्रैक सूट, प्रमाण पत्र व मेडल दिए गए। हमारा अगला पॉइंट है नंबर आठ, महत्व या उपसंहार। आइए पहले कीवर्ड्स देखते हैं। खेलों, जीवन, विशेष व को छोटी शकोए षटकोण, विशेष, मनोरंजन, कसरत, शरीर, फुर्तीला, फ को छोटा उ, त को बड़ी ई, ऊपर ए, फ्लकुआ, फुर्तीला, स्वस्थ, सद्भाव, स आधा द भकोआव, सद्भाव यानी अच्छी भावना, भ्रातृत्व, भ के पैर में पदेन, आ, त के पैर में री, आधा तव, भ्रातृत्व मीन्स भाईचारे की भावना, सहनशीलता, स ह न सहन, श को बड़ी ल तकोआ शीलता, गुण, बौद्धिक, ब को बड़ाओ आधा द, ध को छोटी का बौद्धिक, मानसिक, शिक्षा, खेलों, भाग। आइए अब इनसे वाक्य बनाते हैं।
खेलों का हमारे जीवन में विशेष महत्व है। खेलों से जहां हमारा मनोरंजन होता है, वहीं शरीर की कसरत भी होती है। शरीर चुस्त, फुर्तीला और स्वस्थ बनता है। खेलों से हम सद्भाव, अनुशासन, भ्रातृत्व, सहनशीलता और सहयोग जैसे गुण सीखते हैं। अंत में हम यह कह सकते हैं कि हमें अपने बौद्धिक और मानसिक विकास के लिए शिक्षा के साथ साथ खेलों में भी भाग लेना चाहिए। बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको इन कीवर्ड्स की मदद से क्रिकेट का ऐसे समझ में आ गया होगा। आप इसी रूपरेखा के अनुरूप इस ऐसे को अपनी कॉपी पर अपनी सुंदर हैंडराइटिंग में कंप्लीट करोगे। हम अगली कक्षा में जल्द ही उपस्थित होंगे और अगले Essays पर डिस्कशन करेंगे। Till then, have a nice day.